आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friend, the question is, हम, हमको यहाँ क्वेश्चन में दिया है कि मैच इट, तो हमको कॉलम फर्स्ट से कॉलम सेकंड को, मतलब, अ, कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड आपस में मैच करना है, ठीक है। क्या होगा, तो पहला क्या है हमारा जो, अ, कॉलम फर्स्ट में ए है हाई डेंसिटी पॉलीथीन। जो आपकी हाई डेंसिटी पॉलीथीन है ये आपको कैसे फॉर्म होती है, तो हाई डेंसिटी पॉलीथीन क्या होती है कि, अ, it is formed when addition polymerization of ethene, ethene मतलब आपका C H two double bond C H two, ये, अ, जो है takes place in a hydrocarbon solvent in the presence of a catalyst such as tri ethyl aluminium, ध्यान रखना tri ethyl aluminium and titanium tetrachloride T I C L four, अ, क्या क्या है आपका टी आई सी एल फोर और आपका क्या है, अ, ट्राई एथिल मतलब C two H five whole thrice और एल्यूमिनियम, ये आपका साथ में दोनों मिलकर क्या है ये कैटलिस्ट है। इसका मतलब हो गया Ziegler Natta catalyst, Ziegler Natta catalyst के प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है। सो मैंने क्या बोला, such as, uh, tri ethyl aluminium and, uh, titanium tetrachloride मतलब Ziegler Natta catalyst at a temperature of 333, तो 333 केल्विन टू, अ, 343 केल्विन के बीच में आपका यहाँ पर टेम्परेचर रखा जाता है और हाई प्रेशर रखा जाता है सिक्स टू सेवन एटमॉस्फेयर, तब जाके ये आपकी हाई डेंसिटी पॉलीथीन बनती है, ठीक है। सो ये आपको बना, और ये जो high density polythene thus produce consist of a linear molecules and have high density due to close packing, और इसकी हाई डेंसिटी होती है क्लोज पैकिंग की वजह से, और it is also chemically inert and, uh, much, uh, more, uh, tougher and harder. It is use for manufacture, uh, buckets, buckets में यूज होता है, डस्टबिन्स में यूज होता है, बॉटल्स में, पाइप्स में, एटसेट्रा, ठीक है। So this is the high density polythene, मतलब इसमें इस पर क्या हुआ कि जिगलर नाटा कैटलिस्ट की रिएक्शन हुई है और फिर आपको, अ, प्रोड्यूस हुआ हाई, हाई, अ, प्रेशर पर। तो अगर हम इसका मैच करना चाहें तो ए का किससे मैच हो जाएगा, थर्ड से, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग बी पर आते हैं। तो बी में क्या है, पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल। तो पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल जो है the addition polymerization of acrylonitrile in presence of a peroxide catalyst. कौन सा कैटलिस्ट, कैटलिस्ट लेते हैं हम, परऑक्साइड कैटलिस्ट लेते हैं। जैसे अगर हम बात बोलें कि एक मोल अगर हमको इसको पॉलीमराइज करना है तो एन मोल्स ले लिए, इसके भी एन मोल्स, तब जाके आपका, अ, C H two double bond, अ, सी एच और ये सी एन, अगर इसको हम पॉलीमराइज करें तो हमको क्या है, परऑक्साइड कैटलिस्ट लेना पड़ेगा, परऑक्साइड कैटलिस्ट।
ठीक है। तो परऑक्साइड में आपका एच टू ओ टू भी आता है, ऐसे आपका कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है, जो भी आपके परऑक्साइड होंगे। और यहाँ पर कैटलिस्ट जो है ये इस तरीके से पॉलीमराइजेशन रिएक्शन देता है, ठीक है। सो पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल जो है ये आपका परऑक्साइड कैटलिस्ट यूज होता है। Polyacrylonitrile is used as a substitute for wool in making commercial fibre as Orlon. तो ऑर्लॉन बनाने में या एक्रिलॉन बनाने में यूज होता है। तो आपका बी का क्या हो जाएगा, परऑक्साइड कैटलिस्ट, मतलब फर्स्ट, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं सी की, ठीक है, नोवोलैक। आ, तो हमको नोवोलैक की बात करें कि ये क्या है, फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड से बनता है। तो फिनॉल प्लस फॉर्मेल्डिहाइड मतलब एच सी एच ओ, ये आपका किसके प्रेजेंस में होता है, एच प्लस और ओ एच माइनस क्या लेते हैं हम लोग, ऐसा कैटलिस्ट लेते हैं, मतलब एसिड या बेस कैटलिस्ट के प्रेजेंस में आपकी रिएक्शन होती है। और आपको जो ये इस तरीके का प्रोडक्ट जो है ये आपको देखने को मिलता है ओ एच और यहाँ पर आपका सी एच टू ओ एच। अब फिर ये जो है इसके एन मॉलिक्यूल्स जो हैं ये आपका रिएक्शन करते हैं और बना लेते हैं आपका नोवोलैक, ठीक है। सो नोवोलैक जो है वो आपका इस तरीके से हो जाएगा, आपका यहाँ पर ओ एच और यहाँ पर आपका ये है आपका सी एच टू, फिर आपका इधर एक मॉलिक्यूल्स इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पर ओ एच और ये आपका यहाँ पर सी एच टू, ठीक है, ये इस तरीके से आपका नोवोलैक बन गया, ठीक है। हम कौन सा कैटलिस्ट यूज कर रहे हैं, एसिड और बेस कैटलिस्ट, और एसिड और बेस कैटलिस्ट जो है वो फोर्थ पर दिया गया है। और इसके बाद आपको जो डी है ये क्या है, नायलॉन सिक्स है, ठीक है। सो नायलॉन सिक्स जो है ये आपका, तो जो आपका नायलॉन सिक्स है ये आपका क्या होता है, एक पॉलीएमाइड्स होते हैं, ठीक है। और ये जो है ये आपका कैप्रोलैक्टम से मिलके बनता है। कैप्रोलैक्टम का जो फॉर्मूला होता है वो आपका क्या हो जाएगा, आ, यहाँ पर अगर हम लिखेंगे C H two whole five और यहाँ पर आपका सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर आपका N H, so this is the caprolactam. और कैप्रोलैक्टम को अगर हम लोग five thirty three to five forty three kelvin पर हम इसकी रिएक्शन वाटर के साथ करा दें तो हमको मिलता क्या है, ये आपका पॉलीमराइजेशन होता है, इसका आपको मिल जाएगा, ठीक है। सो ये C O C H two whole five N H और ये आपका इस तरीके से this is the nylon six, ठीक है, ये नायलॉन सिक्स है। और नायलॉन सिक्स जो है ये आपका कंडेंसेशन पॉलीमराइज मतलब पॉलीमराइजेशन है at high temperature and pressure, ठीक है। सो मैंने टेम्परेचर बताया ना फाइव थर्टी थ्री केल्विन। और ये जो है ये आपका टायर कॉर्ड्स में यूज होता है, फैब्रिक्स में यूज होता है, रोप्स में यूज होता है नायलॉन सिक्स, ठीक है। सो यहाँ पर आपका ये क्या हुआ कि पॉलीमराइजेशन, मतलब यहाँ पर आपका आ, कोई बड़ा सा मॉलिक्यूल्स जो है वो बाहर निकलेगा, ठीक है। सो जब हम रिएक्शन कराते हैं, ठीक है, सो ये आपका हो गया और कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होता है और condensation polymerization at high temperature and pressure. So D का जो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा वो आपका सेकंड हो जाएगा, ठीक है। So second is the.
डी का मैच हो जाएगा। So this is the match. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।